आप सभी को exam nano यूट्यूब चैनल में फिर से हार्दिक स्वागत है। आज के सेशन में हम लोग डिटेल्स में बात करेंगे झारखंड क्षेत्रीय कार्यकर्ता प्रतियोगिता परीक्षा के बारे में। ये वैकेंसी आपको बहुत दिनों के बाद झारखंड में देखने को मिल रहा है और ये आपके लिए एक अच्छा मौका है क्योंकि इस वैकेंसीज को अगर हम लोग देखेंगे इसका क्वालिफिकेशन को, तो इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको मैट्रिक पास चाहिए। और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की अगर हम लोग बात करें, टोटल 510 पोस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। अगर आप इसका पे स्केल को देखेंगे तो पे स्केल मैट्रिक्स लेवल वन का है ये, एट्टी एटीन थाउजेंड से लेकर के फिफ्टी सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड का पे स्केल आपको दिया जा रहा है। और आपका जो जॉब लगने वाली है कौन सा विभाग में, आपका स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग में ग्रुप सी का ये एक नॉन गजेटेड पोस्ट है। इस जॉब का सबसे खास बात कि आपको सिर्फ और सिर्फ मैट्रिक पास होना है, आपको आपको कोई दूसरा और टेक्निकल डिग्री वगैरह शॉर्ट टर्म कोर्सेज वगैरह नहीं चाहिए। मैट्रिक पास अगर है तो आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया लेवल पर आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम लोग बात करें कि इस जॉब को पाने के लिए आपको किस प्रकार से तैयारी करना है, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। तो चलिए हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग मार्किंग स्कीम को देखें तो टोटल आपको तीन पेपर इस एग्जाम में देखने को मिलेगा। एक होगा आपका Paper-1 जो कि आपका लैंग्वेज भाषा ज्ञान का पेपर होगा, दूसरा होगा आपका Paper-2 जो कि आपका क्षेत्रीय भाषा का होगा, और एक जनरल स्टडीज का पेपर थर्ड होगा। एक एक करके तीनों पेपर को आपको समझाएंगे और किस प्रकार से आपको तैयारी करना है ये भी बताएंगे। पहला अगर हम लोग बात करेंगे Paper-1 का, जिसमें आपका भाषा ज्ञान पूछा जाएगा। इसमें कुल जो क्वेश्चन है टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 120 रहेगा और एग्जामिनेशन ड्यूरेशन आपका दो घंटा रहेगा। इस एग्जाम में आपका हर एक क्वेश्चन में तीन मार्क्स दिया जाएगा। अगर क्वेश्चन आपका सही रहा और अगर आप गलत क्वेश्चन करते हैं तो आपका एक नंबर काट लिया जाएगा, यानी माइनस वन हो जाएगा। नेगेटिव है कितना, एक क्वेश्चन में एक नंबर का नेगेटिव है आपका। और कितना पॉइंट दिया जाएगा आपको, तीन मार्क्स आपको दिया जाएगा अगर सही होगा। और ये जो आपको Paper-1 है भाषा नॉलेज टेस्ट, इसमें आपको दो भाषा का नॉलेज टेस्ट किया जाएगा। पहला आपका हिंदी का और दूसरा आपका इंग्लिश का। हिंदी में टोटल 80 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा और इंग्लिश में 40 क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और दोनों को मिला करके यानी 120 का 120 क्वेश्चन में मिला करके आपको 30% लाना है इस पेपर में आपको पास होने के लिए। ये क्वालिफाइंग इन नेचर होगा ये पेपर। इस पेपर का मार्क्स जो है आपका मेरिट में नहीं जोड़ा जाएगा। मेरिट पेपर की अगर हम लोग बात करें तो Paper-2 और पेपर थर्ड ये आपका मेरिट पेपर है। Paper-2 की अगर हम लोग बात करें तो Paper-2 आपका क्षेत्रीय भाषा का पेपर होगा, क्षेत्रीय या जनजातीय भाषा का, जिसमें टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा तो टोटल मार्क्स कितना हो जाएगा आपका, ये आपका टोटल 300 मार्क्स का पेपर होगा।
Paper-2 300 मार्क्स का पेपर होगा क्योंकि 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा और एक क्वेश्चन पर 3 मार्क्स अलॉट होगा आपका। अगर आप क्षेत्रीय भाषा का लिस्ट देखेंगे तो आपको यहाँ हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, उर्दू, संथाली, बांग्ला, मुंडारी, ये सारे भाषा आपका हो, खड़िया, ये सारा भाषा लिस्टेड है, जिसमें से किसी भी एक भाषा को आपको चूज करना है। तो Paper-2 आपको समझ में आ गया कि Paper-2 में आपका क्षेत्रीय भाषा से क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे। अगर हम लोग पेपर थर्ड की बात करें तो पेपर थर्ड में टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आपका 120 है। तो 120 टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन है, तो इस पेपर का जो टोटल मार्क्स हो जाएगा कितना हो जाएगा आपका 360 मार्क्स पेपर थर्ड का। और Paper-2 में कितना मार्क्स देखे थे हम लोग, आपका ये पेपर थर्ड का है, Paper-2 में आपका था 300 मार्क्स। तो टोटल जो मेरिट पेपर होगा वो 460 नंबर का मेरिट पेपर होगा। इसी में जो है आपको मैक्सिमम मार्क्स आपको गेन करना है। अगर हम लोग पेपर थर्ड को देखें तो पेपर थर्ड को टोटल 4 पार्ट में डिवाइड किया गया। कितने पार्ट में? 4 पार्ट है इसका। पहला पार्ट में आपका जीएस का सेक्शन है, सामान्य अध्ययन, जहां से आपको 40 क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें क्या-क्या पूछा जाएगा वो भी डिटेल में बात करेंगे। सेकंड सेक्शन जो है आपका, इसमें आपका झारखंड जीके पूछा जाएगा 50 क्वेश्चन। सी थर्ड सेक्शन जो है आपका, इसमें गणित पूछा जाएगा 10 क्वेश्चन, गणित का वेटेज बहुत ही कम है। और फिर आपका जनरल साइंस का वेटेज 20 क्वेश्चन का है। तो आप ध्यान से देखेंगे तो सबसे ज्यादा वेटेज आपको झारखंड जीके को देखने को मिल रहा है और जनरल स्टडीज को देखने को मिल रहा है, फिर साइंस का और फिर आपका मैथ का देखने को मिल रहा है। तो टोटल यहाँ पर आपको कितना मार्क्स हो जाएगा, 360 मार्क्स। अगर हम लोग Paper-1 की डिटेल सिलेबस देखें, अब हम लोग डिटेल्स में देखेंगे सिलेबस को, तो Paper-1 में जो हिंदी भाषा ज्ञान है इसमें आपका अनुच्छेद से 20 क्वेश्चन रहेगा और ग्रामर से 60 क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो यहाँ से हो गया आपका टोटल 80 क्वेश्चन। उसी प्रकार से इंग्लिश में भी आपका पैसेज से 20 क्वेश्चन रहेगा और ग्रामर से आपका 20 क्वेश्चन रहेगा, तो यहाँ हो गया आपका 40 मार्क्स। अगर हम लोग पेपर थर्ड की डिटेल सिलेबस की बात करें, पहले Paper-2 का सिलेबस अगर आप देखेंगे तो ये सिलेबस डाल दिया गया एप्लीकेशन में भी और आपका टेलीग्राम चैनल में भी डाल दिया गया। वहां से आप सारा पेपर को देख लीजिएगा कि आपका जो भी पेपर आप चूज करेंगे, हिंदी इंग्लिश जो भी, उसमें आपका सिलेबस क्या है। ये मैट्रिक लेवल का एग्जाम है तो आपका जो सिलेबस है, जैसे यहाँ पर क्षितिज भाग 2, ये सब आई थिंक मैट्रिक में ही है। आप यहाँ कुरमाली का सारा का आपका दिया हुआ होगा, खोरठा का जो भी लैंग्वेज आपको रीजनल लैंग्वेज चूज करना है आप अपने अकॉर्डिंग चूज करेंगे। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप लिख सकते हैं कि आप कौन सा रीजनल लैंग्वेज रखने वाले हैं। अब हम लोग थोड़ा डिटेल्स में बात करेंगे पेपर थर्ड के बारे में, जो कि आपका जीएस, अ, जीएस का सेक्शन है, पूरा पेपर थर्ड, जिसमें टोटल 120 क्वेश्चन पूछा जाएगा। सामान्य अध्ययन का 40 क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें आप देखेंगे तो इसमें मैक्सिमम चीजें ऐड कर दिया गया है। इसमें आपका करंट अफेयर्स भी पूछा जाएगा, इसमें आपका झारखंड राज्य, राज्य से भी कुछ कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा।
करंट अफेयर्स में आपका national and international, state level का जो पुरस्कार होती है वहाँ वहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, भारतीय भाषा से क्वेश्चन पूछा जाएगा, किताब से लिपि, राजधानी, मुद्रा, खेल खिलाड़ी, ये इन सारे टॉपिक को मिला करके आपका एक जीके का सेक्शन बना दिया गया है। पंचायती राज, सामुदायिक विकास, इन सारे चीज़ों को। तो इन सारे चीज़ों को आप कवर कैसे कर सकते हैं? तो सबसे बेस्ट वे होता है कि एनसीईआरटी का क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्व तक किताब को आप पढ़ेंगे तो आपका जीएस स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और वहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है। और दूसरा है कि जो नोट्स हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं उस नोट्स को भी आप अपना रेफरेंस के तौर पर रख सकते हैं अपने तैयारी में, ताकि आपका तैयारी बेहतर है। सारा नोट्स जो आपको प्रोवाइड कराया जाएगा एप्लीकेशन में वो सारा आपका टॉपिक वाइज होगा, जैसे भारतीय भाषा पर नोट होगा, पुस्तक पर नोट होगा, भूगोल का नोट्स होगा, आपका इतिहास का एक एक टॉपिक आपको कवर कराया जाएगा, नेशनल मूवमेंट पर आपका नोट्स मिलेगा। ये सारे आपके एनसीईआरटी, जेसीईआरटी बेस्ड होगा। और जो बाकी एग्जाम्स हो रही है उन सारे एग्जाम्स में किस प्रकार के प्रश्न पूछा जा रहा है उसको ध्यान में रखकर इस नोट्स को बनाया गया है। फिर आपका संविधान से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो ये पूरा 40 क्वेश्चन, इस 40 क्वेश्चन को कवर करने के लिए आपको काफी हद तक पढ़ना होगा और बहुत ही सीरियस होकर आपको ध्यान देना होगा। अगर हम लोग झारखंड जीके की बात करें, जहां आपको यहाँ 50 क्वेश्चन पूछा जाएगा और जीएस सेक्शन में भी आप सोच सकते हैं कि 5-10 क्वेश्चन वहां से भी पूछ लिया जाएगा। तो आप ये मान के चलिए कि झारखंड जी से आपको 60 क्वेश्चन टोटल देखने को मिलेगा, 180 नंबर, और यहाँ से आप पूरा का पूरा मार्क्स उठा सकते हैं अगर आप झारखंड जीके को बहुत ही बेहतर ढंग से पढ़ेंगे। इसमें झारखंड जीके में आपको कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, झारखंड राज्य के भूगोल से पूछा जाएगा, इतिहास से, सभ्यता, संस्कृति, भाषा, साहित्य, स्थान, खान खनिज, इंडस्ट्री, और जो राष्ट्रीय आंदोलन में झारखंड का क्या योगदान रहा, झारखंड में कौन कौन सी डेवलपमेंटल योजनाएं चल रही है और खेल खिलाड़ी। तो ये पूरा टॉपिक दे दिया गया है और उसी टॉपिक को आपको तैयार करना है। फिर अगर हम लोग मैथ की बात करें तो मैथ में आपको सिर्फ और सिर्फ 10 क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो मैथ का जो नोट्स आपको प्रोवाइड कराया जाएगा उस नोट्स को आप 2-3 बार अगर आप रिवाइज कर लेते हैं तो आप आसानी से 10 में से सात, सिक्स टू सेवन क्वेश्चन आप आसानी से बना लेंगे और बाकी आप अपने दिमाग से भी क्वेश्चन को डील कर सकते हैं। तो मैथ में इसमें आपको ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है क्योंकि 10 से क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर हम लोग साइंस की बात करें तो साइंस के लिए सबसे बेस्ट है आपका क्लास 9 और 10 का अगर आप एनसीईआरटी को कवर कर लेते हैं तो आपका साइंस इसमें कवर हो सकती है, क्योंकि पूछा गया है ये आपका 10th level का एग्जाम है, तो नाइन्थ टेंथ तो ज़्यादा से ज़्यादा इलेवन ट्वेल्व का कुछ कुछ टॉपिक, इसके लिए भी आपको नोट्स प्रोवाइड कराया जाएगा एप्लीकेशन में, जहां पर सारी चीज़ें एकदम टू दी पॉइंट आपको कवर कराया जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपने तैयारी को और बेहतर कैसे बना सकते हैं, सबसे पहली बात तो आप अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लीजिए। जो भी टॉपिक आपको सिलेबस में मेंशन है उससे रिलेटेड जो भी सोर्सेस आपको मिलता है, ऑथेंटिक सोर्सेज, जैसे कि एनसीईआरटी बुक्स, एनसीईआरटी बुक्स को आप एक बार पढ़ लेंगे तो आपका जीएस का सेक्शन, साइंस का सेक्शन आपको कवर हो जाएगा। झारखंड जीके का बहुत सारे बुक्स मार्केट्स में अवेलेबल है, जो भी बुक आपको अच्छा लगता है उस बुक को आप उठा लीजिए और उस बुक से आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद आप बाकी काम मैथ के साथ भी कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आप हम लोगों का जो कोर्सेस, हम लोग जो कोर्स लॉन्च किए हैं आपका झारखंड क्षेत्रीय कार्यकर्ता के लिए, उस कोर्स को आप एक्सेस कर सकते हैं। ये इस कोर्स का फी बहुत ही मिनिमल रखा गया है, अभी ऑफर प्राइस चल रहा है आपका। इस कोर्स में आपको Paper-1 एंड पेपर थर्ड का सिलेबस देखने को मिलेगा, जिसमें आपको ई नोट्स के माध्यम से पूरा सिलेबस को कंप्लीट कराया जाएगा और साथ ही साथ 15 टेस्ट सीरीज प्रोवाइड कराया जाएगा, जिसमें से आपका पहला 5 टेस्ट सीरीज Paper-1 का रहने वाला है और 10 टेस्ट सीरीज आपका पेपर थर्ड का रहने वाला है। जब आप नोट्स को पढ़ेंगे, नोट्स को पढ़ने के बाद आप टेस्ट लगाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि आपको तैयारी सही ढंग से हो रही कि नहीं, क्योंकि सामान्य अध्ययन का जो 40 क्वेश्चन है यानी कि टोटल 120 मार्क्स हो गया आपका। झार-, झारखंड जीके का 50 क्वेश्चन है यानी कि 150 मार्क्स हो गया। तीन सारे के लिए आपको बहुत ही अच्छा से पढ़ना होगा और यहाँ कंपटीशन टफ होने वाली है, क्योंकि इस, इस एग्जाम में आप सोच सकते हैं कि सीजीएल में अगर 6 लाख फॉर्म गया था जो कि आपका स्नातक लेवल का था, ये तो मैट्रिक लेवल का फॉर्म है, इसमें कितना ज़्यादा फॉर्म जाने वाला है। तो कंपटीशन आपका टफ होगा और कंपटीशन में बने रहने के लिए आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा मेहनत करनी होगी जो बाकी बच्चे नहीं कर रहे हैं। तीन सारे चीज़ों को ध्यान में देकर के अगर आप तैयारी करेंगे तो आपका इसमें सिलेक्शन पक्का होगा, क्योंकि इसमें जो नंबर ऑफ कैंडिडेट है भले वो ज़्यादा लगे बट सीरियस कैंडिडेट कितना होगा, मैक्सिमम टू मैक्सिमम 50,000 कैंडिडेट आपका इसमें सीरियस देखने को मिलेगा या उससे भी कम सीरियस रहते हैं जो एग्जाम को लेकर के रियली में तैयारी करते हैं। बाकी बहुत सारे लोग जॉब में रहते हुए तैयारी करते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे ही फॉर्म भर देंगे कि मैट्रिक वाला पेपर है, जाएंगे 100 रुपया लगेगा उसके लिए फॉर्म भर देंगे। तो ये सारे केसेस हम लोगों को झारखंड के एग्जाम में देखने को मिलता है। बट इस बार आप देखेंगे तो न्यूज वगैरह आ रही है कि अक्टूबर तक सारे वैकेंसीज को क्लियर करने का, तो अभी आपके पास बहुत ही ज़्यादा समय नहीं बच गया। आपको मान लेते हैं कि अगस्त का टाइम है और सितंबर, आई थिंक इसमें आपको 60 डेज का टाइम मिलेगा और 60 डेज में इन सारे चीज़ों को कवर करना है और आपको तैयारी करना है। तो आपको ये सेशन कैसा लगा, सेशन के बारे में फीडबैक जरूर दीजिएगा। कोई भी डाउट है वो डाउट भी आप सेशन, अ, कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। और बहुत ही जल्द जो है हम लोग झारखंड जीके का क्लासेस हम लोग कंडक्ट कराएंगे यूट्यूब में, सो दैट आपको वहाँ से भी तैयारी होते रहे और एप्लीकेशन में भी हम लोग बैच को लॉन्च करेंगे। तो दोनों जगह आप लोग रहिएगा। बैच, अ, बैच, अ, ऑनलाइन क्लासेस के लिए आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोट्स और टेस्ट सीरीज के लिए आप लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, जहां पर मैक्सिमम एग्जाम्स को कवर कराया जा रहा है आज के डेट में। और हम लोग देखें अभी जो बैचेस चल रही है आपके एप्लीकेशन में, उसमें आपका जेटेट का सारा बैचेस चल रही है, जेटेट Paper-1, Paper-2, झारखंड सहायक आचार्य का टेस्ट सीरीज भी हम लोग लॉन्च किए थे। और साथ ही साथ जो झारखंड इंटरमीडिएट लेवल का फॉर्म आया है, जिसके सिलेबस के बारे में हम लोग कल डिटेल में डिस्कस करेंगे, उसका भी बैचेस आपका लॉन्च कर दिया गया है नोट्स और टेस्ट सीरीज के माध्यम से। बाकी इसका भी तैयारी आपको कराया जाएगा कंप्यूटर नॉलेज और कंप्यूटर पर हिंदी टंकन। ये आपको एक नया सेक्शन है यहाँ देखने को मिल रहा है जो बाकी एग्जाम में नहीं है। तो इस सेक्शन को बेहतर करके आप इस एग्जाम को भी टारगेट कर सकते हैं। तो एक साथ दो एग्जाम को आप टारगेट कर सकते हैं। आप दोनों में से कोई भी एक कोर्स परचेज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर चॉइस कि आप कौन सा एग्जाम को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, इंटरमीडिएट वाला कि मैट्रिक वाला। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.